नमस्कार, मैं हूं doctor Shuchin Bajaj, founder director Ujala Cygnus group of hospitals. सुनने में ये बहुत बड़ा सा शब्द लगता है, founder director Ujala Cygnus hospitals, सोलह हॉस्पिटल हैं तो बहुत बड़ा कुछ काम होगा, बहुत बड़े लोग होंगे, बट ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं है। इसकी शुरुआत बहुत ही छोटे से हुई थी और वो शुरुआत भी हुई कुछ पर्सनल स्टोरीज़ की वजह से। आ, मैंने MBBS किया सरकारी कॉलेज से, MD भी किया सरकारी कॉलेज से, तो मेरी साल की फ़ीस 400 कुछ रुपए होती थी। परिवार में ऐसा कुछ नहीं था कि वो सपोर्ट कर सकते मेरी महंगी कोई पढ़ाई। अगर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ होता गवर्नमेंट कॉलेज में तो मुझे किसी और फील्ड में जाना पड़ता, ऐसा कोई बैकअप प्लान नहीं था पिताजी के पास। और पिताजी एज अ रेफ्यूजी आए थे हमारी कंट्री में, एक अस्तबल की छत पर रहते थे वो, टीन की छत ऊपर प्लास्टिक की लगाकर, और हमें यही सिखाते थे कि अगर तुम्हें छत अपने पैरों के नीचे की जगह सर के ऊपर चाहिए तो पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो वो पढ़ाई करके मेडिकल कॉलेजेस में मैं दिल्ली आया वापस। दिल्ली के एक बहुत बड़े अस्पताल में काम कर रहा था, तो बहुत खुशी थी कि अब मैं डॉक्टर बन गया हूँ, अब मैं अपने परिवारजनों की, दोस्तों की मदद कर सकता हूँ। और बहुत लोगों के फ़ोन आते थे कि इसको हार्ट अटैक हो गया है तो हम दिल्ली ला रहे हैं, इसके सर में चोट लग गई है, इसका एक्सीडेंट हो गया है तो हम दिल्ली लाना चाहते हैं, आप हमारी मदद करेंगे। तो एक तरफ तो बहुत गर्व होता था, बहुत अच्छा लगता था कि अब मैं इस तरह बन गया हूँ कि अपने सब लोगों की हेल्प कर पा रहा हूँ, हॉस्पिटल में इनकी मदद कर रहा हूँ। पर एक जगह बहुत मन में एक बात कचोटती रहती थी हमेशा कि क्यों इन लोगों को चार चार पाँच पाँच घंटे जीप में अपने मरीज़ को डाल कर लाना पड़ता है, क्यों ट्रैफिक में अटके रहना पड़ता है। और कई बार तो पहुंच भी नहीं पाते थे, रात भर मैं उनका इंतज़ार करता था। सुबह जब बात होती थी तो वो कहते थे डॉक्टर साहब वो तो मरीज़ रास्ते में ही ख़त्म हो गया, तो हमने गाड़ी वापस मोड़ ली। तो ये सब बहुत दुख देता था। तो जब मैं उनके गांव जाता था मिलने तो ऐसी दर्दनाक कहानियाँ सुनने को मिलती थी कि चलो ये तो अच्छा हुआ रास्ते में ख़त्म हो गया, जो पिछले वाला पहुंचा भी था वो पंद्रह दिन रहा, इतना महंगा इलाज हुआ, घर भी बिक गया, उसका खेत भी बिक गया, फिर वो मर गया, तो अब देखो उसकी विधवा तो भीख मांग रही है सड़कों पर, तो कम से कम इसकी विधवा के पास घर तो बच गया। तो ये सब सोच के हमेशा मन में लगा कि ऐसी क्यों हो रहा है, ये क्यों लोगों को हमारी आज़ादी के सत्तर साल बाद भी ऐसा कुछ करना पड़ रहा है कि पाँच पाँच घंटे ट्रैवल करना पड़ता है, अपना घर बेचना पड़ता है, क्यों इनके घर के पास एक अच्छी क्वालिटी का सस्ता अस्पताल नहीं बन सकता। तो ये सब सवालों से ये journey शुरू हुई। एक सिंपल सा पॉइंट था, इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन का ईथोस ये नहीं था, कॉज ये नहीं था कि पैसे बनाने हैं या बड़े हॉस्पिटल्स खड़े करने हैं। इसका एक ही सवाल का जवाब था कि इन लोगों को अपने घर के पास सस्ती और अच्छी क्वालिटी की केयर हम क्यों नहीं दे सकते। तो इस तरह ये शुरू हुई journey. एक छोटे से मैंने अपनी नौकरी छोड़ी, सुपर स्पेशलाइजेशन जो कर रहा था वो बीच में छोड़ दी, तो सर्टिफाइड कॉलेज ड्रॉप आउट बन गया, very well qualified to be an entrepreneur. कि लोग कहते हैं जब तक आप कॉलेज छोड़ के नहीं जाते हैं तो एंटरप्रेन्योर कैसे बनेंगे, तो वो एक कंडीशन पूरी हुई। पिताजी ऑफ कोर्स बहुत गुस्सा हुए, वो कहते थे पढ़ाई ही सब चीज़ों का आंसर है, तो अगर पढ़ाई छोड़ दी तो वो बोले नथिंग इज़ वर्थ इट, अगर आप पढ़ाई छोड़ के कोई भी काम कर रहे हैं तो वो वर्थ इट नहीं है। तो इसलिए उन्होंने आखिरी सांस तक अपने मेरा एक भी हॉस्पिटल नहीं देखा आके, बोले कि जो भी काम पढ़ाई छोड़ के किया गया है उसका कोई फ़ायदा नहीं है, हम नहीं देखेंगे आपका अस्पताल, जो मर्ज़ी आप कर रहे हो। तो इस तरह शुरू हुआ, छोटे से क्लिनिक से शुरू किया। आ, उस क्लिनिक के मंथली बजट्स होते थे कि इस महीने हमारे पास है बारह सौ रुपये, तो इस महीने हम एक ग्लूकोमीटर ख़रीद सकते हैं। नेबुलाइज़र ज़्यादा ज़रूरी है, सांस के बहुत मरीज़ आते हैं, लेकिन वो पंद्रह सौ का है तो इस महीने नहीं ख़रीद पाएंगे, उसको नेक्स्ट मंथ हम ख़रीदेंगे। तो इस तरह की शुरुआत से हुआ, एक एक तिनका जोड़ के, एक एक पैसा जोड़ के। और बहुत किस्मत अच्छी रही कि आ, लोग मिलते गए, अच्छे अच्छे लोग मिले, doctors मिले, पार्टनर्स मिले, इन्वेस्टर्स मिले, अच्छी नर्सेज मिली, सब लोग एक एक जुड़ते गए साथ में, क्योंकि मुझे लगता है कि उन सबको ये रियलाइज़ हुआ कि इसका पर्पस अच्छा है, ये अच्छे काम के लिए किया जा रहा है। तो सब लोग जुड़ते गए, सबने अपने पैसे लगाए, अपनी मेहनत लगाई, आ, सब लोगों ने मिलजुल कर ये एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जो अब सोलह हॉस्पिटल चला रही है। कई सौ करोड़ का बजट हो गया हर महीने का। आ, हर महीने बड़े बड़े equipment, CT scan, MRI, heart machine सब लगती हैं हॉस्पिटल्स में, आ, जो कि पहले हम ऐसे आंखों से देखते थे कि ये कुछ इतनी बड़ी बड़ी मशीन्स बनती भी कैसे हैं। तो आ, ये journey कोई बहुत लंबी नहीं है, कुछ सालों पहले ही शुरू हुई थी। तो बहुत सारे medical students, doctors, young doctors आते हैं पूछने कि इतना बड़ा काम चल रहा है, आप कैसे करते हैं। तो मैं उन सबको यही बताना चाहूँगा कि कोई भी कर सकता है, आ, बस पर्पस आपका ठीक होना चाहिए। ये इसलिए ना करें कि इसमें पैसे की कमाई है या इससे मुझे बहुत पैसे मिलेंगे। पैसे के पीछे भागेंगे तो कभी पैसे नहीं मिलेंगे और ना ही कोई सोल्यूशन होगा। आप एक प्रॉब्लम ढूंढिए कि ये प्रॉब्लम है एक कम्युनिटी को और उसको हम सॉल्व करना चाहते हैं। उस प्रॉब्लम को पूरे मन से, पूरी शिद्दत से, पूरे जहन लगा के सॉल्व कीजिए, तो आपको हर तरह की सक्सेस डेफिनेटली मिलेगी।